बूड मार्निंग विद्यार्थी मिठ्मूं। आजे आपले एक नवा ट्रपिक ती आपले सरु वाज करेशू। यही काले आपले ब्राउनियन मुव्मेंट लेगे ब्राउनियन गती अने टिंडियाल इफ्ट पन जोई अने वीडियो पन जोई आथा। आजे आपले 9 बुद्धा साथे adsorption लगे अतिसोशन न बुद्धार जे आपले इहां अक्ष्यारे वाज करियेश आपले के अतिसोशन एकले सूस आउती बेला। तो कलिल द्रावण मा रहेला अनुव के आयेनो वित्रण माध्यमनी सपाटी आकरसन दरावे जे द्रावण ना कणोनी प्रकुटी अने चत्थावपर आधार राखतावे। में प्रकार ना अपले माध्यम जोह आःथा, एक वक्ति अपले जोई है, जे कलान वित्राथ हैले उत्रार थावखर आपले जोहुए अने एक्जांपल्स्वारा से तरें गभ्र प्रावा एक अन्युल द्रावन मा रहेला अनुवखे आयनु वित्रण माध्यम नी सपटिया करतन दरावे यहने अपले अधिसोगन खरीके ओलगेशे जे द्रावन्ना करणोनी फ्रकुर्टी यहने जत्थाव पर आत्राक्तु अपनने जोवा मलत हुए यह पछेती बिजा मुद्धा माचो यह वि विजूद के गूण्धधर मो यह एना प्लस और नेगेटिवी चार्ज माध्या आधारे आपनने जोवा मठ्योए जयन विज बर अत्वात्वत रूण विज बार्त तरिके उड़क्शो, विजूद बार तरिके उड़क्शो, अन्हें रून अत्या विजूद बार तरिके पापण्टी गया जोवां मल सै, तो कलिल तंत्रण यंदर वीत्रित कला अवस्ताण यंदर आपण्णे त्रहला कनोनी आसपार आपण्णे विद्धुत्बार धरावतास पर जोवां मलतावाई अने एक लायक है चार्जिस दरावता हुए पॉजेटिव है अक्वादो नेगेटिव है जेम कहेंगे एक्जाम्पलापी अपने गुंदर नू कलिल दरावन धन विद्धूत बार दरावता कलिलो माती जो विद्धूत प्रवा पसर खरीए अपले तो ते वित्रित कलाना तो इलेक्ट्रोप्रेशिस चेन गुजराथी में टरावन धन विद्धूत बार धन विद्धूत बार दरावता कलिलो माती जो विद्धूत प्रवा पसर करिया अपले तो ते वित्रित कलाना कौनों पजिटिव अथवाता तो नेगेटिव दूत दराव दिगाद थता इल्क्ड्रोफ टोलेसिस अछवा तो वि्त्वाली विश्टलेसन करें के अपने और है इल्क्ड्रोफ परूलेसिस तो इल्क्डोफ ट्यान गुज्राती में कह kommen गोड्रती में बढ़ाउं तो बरते जोक्तिट जई है वीरोधी विध्त्वत पर ग ensuring दराव दो अपड़े इलेक्ट्रोप्रेसिस के विद्धुद कला विश्रेशन तरीकि आपड़े जानिएज़े कलल काणव उपर रहेला विद्धुद भारो ए सास्वतेलके कायम आपड़ने जोवा मलता हुआ था नथी ए परमेनेट नहाँ है ए परिसीती प्रमानेट बदलाई जाता हुआ अने यहना बदलावा माटे जोरुरी बात्यमनुँद भारो ए तेम विद्धुद भारो नुविद्ध भारो नुम्यपन बदलाई जयामके तुम्हें जाना चो एक्ठी चौद सुधि अपले पी ज़िवारी के M4-T तरीके अपना आपले ओले उलाइक छेजे तो आपने एक मार्क मांपूछे के M4-T पने कैसुद तो माध्यमनुद भारो नुम्यपन बदलाई जयाए अवा कलीलने अपले ज़िवारी के M4-T तरीके पन आपले जानी एचुद एकड माध्यमना कवा तेओ धन्द बार वाड़ापन बन है जे pH आंके कलील विद्धूद बार ने द्रश्टिय तटस्त बनता हुए ते pH ने आइसो एलेक्रिक पॉइंट तरगे अपले उलाइक है कोस्रस मा रहेला प्रोटिन अने मेदना कालीलो विविद आयसो एलेक्रिक पॉइंट जरावता हुए आथी विविद राशानीक प्रक्रियावनों पन नियमन फ्रतू आपन ते आगल जोहा मलतू है और आमार्णाद अने कोक्त्रास धन्दरा सरक資लेंते नोलर तरफ और हो जोहां जोhoven कोक्त्रास धन्दबार और कोक्त्रास अने कोक्त्रास खोक्त्रास ठायों एला बननेग भीजा साथनी जूडायला रेता हम प्या सिसल बेर फोशलासु विना अन्नेग प्रकार उल्ली अंगिकार शापने समाल सुखतनाば तो केटला कलीलो विद्धुत भारड धनरा वेर चो पॉजेटि विद्धुत भार धनराकेक स्टक्रावेर अडर्यल की थागीised नेकर विद्धूत भारड अशंता है ये लिग ब्रावनियन गतिने लईने एक बिजा साथे अथलाए औने आती मुट्टा कणों बने आ कणों कद वधवाती त्यों तळिये ब्यासवां माटे आ गठनाने प्रॉक्पुलेशन तरीके आपले जानिये चे प्रॉक्पुलेशन थवाती कलिलना गोणों नास प्वांतावाई जाखला तरीके जो जमीन मा वचारे प्रमाने रासानी खातरों मिर देए तो जमीन ना कणों जे कलिलना वस्तामाई ते आ गोंदर्मा गुमाई त्यति आवी जमीन मा उत्ती वनस्पतिना मुळों अभी सोस आपड़े जानी आपड़े जानी यह कोई वी फिगरवाई तो आपड़े इंहां जानवानों प्रयातना करिये जो मले तो बंदे नी एक्सोर्सन अने फ्लप्पुलेशन नी बंदे नी फ्रक्रिया आईयां जोई आपड़े तो खोड़े यह अगल गड़ा का पणना है यह एक्जांपल आपनना सोबने बंने नु कमफेरेजन पुला आपड़े यहित्ति एसलन अने सोचन बंने नु अमसे अपक्त सब्सक्ती उप्र अफोसन नी अदर वोय था? प्रेसोसना ने अंदर सपाट ने अंदर मौलेबूल्स अनि अंदर प्रविश करता आपनने चुवा वावाँ अनियां को यह रिलेटेड यह यूटूपर वीडियो वाई तो अपना आपड़ जुवानों प्रयाट्ना करिये जो मौलेतों ते कहीं है अप्सेंपले बस्ट एंपला प लोग जब दो जिवाद दो एंग अबस और अद्स अबस्टिशन संटी अचिदंध लग्टिय फो वाल्यू यूस तटिंग बस्थ बस्ट वेश्ट विडिव इडिवर इंमेड़ी click on the right option yes now watch the tissue paper suck away the spill liquid quickly if we had used ordinary paper the tea would not be completely absorbed tissue paper absorbs the liquid and ordinary paper and salts a liquid how are these two different let us learn more on them let's understand absorption and ads option absorption is the passage of one substance into or through the bulk of another medium the absorbed substance spreads to saturate the whole of the medium to form a solution the mixing with the other medium's environment is so well that one fails to recognize its existence as a separate entity in contrast what happens during adsorption adsorption is the addition or sticking together of molecules of a gas liquid or dissolved solids to the surface of a solid or sometimes a liquid the molecules are loosely held by the surface and can easily dropped off as processes absorption is seen in common day examples perfume spray is absorbed by our skin crisp finger chips turn soggy because they have absorbed moisture from the air one substance is well soaked into a different medium what about adsorption here is a jar containing a red dye dissolved in water look what happens when a solid pellet of carbon is dropped into the job well isn't that surprising the red color has almost disappeared in the job why the charcoal pellet has my new pores on its surface that calls the colored particles stick to it the red dye undergoes the process of adsorption at the red and usually that simply cannot be reversed by simple means although you know the video so you have a character of the population in water in a little bit of a photo on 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 नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में फ्लेश मिक्षर में कॉगुलेशन और फ्लोकुलेटर में फ्लोकुलेशन प्रिक्रिया का प्रोसेस एनिमेशन दिखाया गया है फ्लेश मिक्षर में पानी में कॉगुलेंट केमिकल जैसे एलम लाय मित्यादी मिलाया जाता है और पानी और केमिकल्स को हाई स्पीड एजिटेटर की मदद से बहुत जल्दी मिक्स किया जाता है Rapid Mixer का उप्योग बेस मॉटर में Coagulant Chemicals को समान रुप से वित्रिद करने या uniformly distribute करने के लिए किया जाता है Chemicals की mixing के बाद Coagulation Process स्टार्ट होती है जिसमें Coagulant Chemical पानी में महीन कड़ों के विद्धूत आवेसों को neutralize कर देते हैं जिससे महीन कड़ एक साथ करीब आते हैं और बड़े कुछों या जिसे हम Phlox भी कहते हैं का निर्माण करते हैं Coagulation के बाद अंतिम चरण Phloculation है Phloculation Coagulation प्रिक्रिया में neutralize किये हुए महीन या बारी कड़ों या particles को Pedal Agitator की धीमी गती की mixing के कारण एक दूसरे से जोड़ कर बड़े आकार के Phlox में परिवर्दित कर देता है और particles का size बढ़ने से भार बरता है और particles गुरुत्वा कर्शन के कारण बहुत जल्दी settle हो जाती है प्लेश मिक्सिंग आम तोर पर एक मिनिट या उससे कम समय चलती है जबकि फ्लॉकुलेशन आम तोर पर 30 से 45 मिनिट में कम्प्लीट होती है ये प्लेश मिक्सिंग यूनिट में हाई स्पीड रैपिट मिक्सर की कुछ पिक्चर्स है के अच्छय है का की कि आपिए उससे का वाम तोर झापिए निटिवादु लॉक। अच्छ फलॉकुलेशन दूच्छ एंशा थिस्टोर पीप्रचे प्लाप्लेशन प्लापिए निटीशन जूंग्न डेविए दोकल किस्ट करो ह pięo हिजसित क्सuster सुन्Taound अज्सुर्ण पेचा दॉत अ अ jurist सान प्रोट इवड़े देवड़को आंडाल tan येश थारेँ पंडाताष्यस देप्ट भबुड को the p the system as a built-in module of place because pollution off the floating man make डिरेच estar टेंसों हो आपनम सब्सिक्टिक आर लीग थे लुग के अदा टेरे लुग 2 पच्छ प्छ झेयरे, जोगsn पर और आमें क्या है अवे ना पच्छीनों नेक्स्ट मुद्ध्वात आपड़ा माटेनों डायलिसिस कुबज महत्वानी प्रक्रियाजे डायलिसिस नी कलिल कोणों फिल्टर पेपर माधी पसार थाई सके परंदु पार्ट्मेंट पेपर चे अधुप्रविशिल पटल वा आपड है प्रविशिल पटल एट है आपणों फोसरऽ पटल पन अपले अने प्रक्रिया शक्ते शर्खिए तो चुझ ए किटला शत्यobylावन ना काड़ों प्रुटर पेपर माधी पसार थाई सक्ते आ नदी परंदु पार्ट्मेंट पेपर माधी पसार थाई सक्ता वाई करनो अलग अप्डखे करें, आम सत्य ध्रावान और कलि ध्रावन न्यां चुटा पढ़वानी करिया और अपड़े लिस्स C तो सत्य द्रावण और कली द्रावण ने चुता पढ़वानी प्रक्रिया ज्याने अपड़े ड्यालिस के सु यहां के सुडियम प्लूरेट इलेक एनेस द्रावण अन्ने स्टाच न द्रावण ने मिर्स करता हिये बन्ने ने पार्टमें पेपर माधी पसार करिये सुडियम प्लूरेट नावण उसारत अधा जारे श्राच नावण पतारते सकता वत्ता नाथी आप्टर प्लेन अपड़े ड्यालिस करिके पून आप्लेन उळेकेशिए नहीं अपन्पन पो यहां ड्यालिस बिसेन एक्टिमेंट्ट्वाए वाजोई यहां आपेलो गाता हम कि आफ द्लिस कैनल्सियान उहां स credit मैंक्रत अथ में आफ्लाइ्व यहां उक्कॉड़च्डर साओंनाथ पाली करूल अभी महां एकार ilôm बिसे सकता क्या आपननाव अपड़ेबन डियालिचिसनों ग्रेक्टिकल अपड़ेबीन करवानू आउसे दियागल ल cruc you so this is the final observations for the iodine lab the diffusion lab and what you तर बी comprehensive क्यार्य है किया इचम एक क्या चलcolor अ की का फिटिकी दिρα्स है कि बनाने का लिए सenne जर्खवा टींग आफ फेसे थाइतों तेसो फुल然後 फिर इन तेसे लिए एंडिटे जेंवे से एंद wonder कि लिफ्क के तर्स एंगर को मिल्कूस कि बिल्ट नसे क्या देखते हैं and it is green so that means glucose has left the bag okay all right and then the last thing we're gonna look at is the beaker solution itself and the tube solution you can kind of see the beaker has remained kind of that yellowy of color and the tube inside osmosis is the diffusion won't usually want any permeable membrane higher concentration to a region a concert let us put her take a thistle funnel filled with sugar solution daily and close the white open end of it by securely fastening a cellophane paper around it suspend the funnel in a beaker containing water by fixing the funnel to a supporting stand note down the initial level of the solution in the funnel after some time you can observe that the level of the solution that is the stem of the thistle funnel rises now after you mean that warm origin after the dialysis never face a dialysis is naked no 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 yeah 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 प्रमाडे ना आअलिसिस ना एक्सरेमेंट्स करवा मागता वाई लेधु यहां प्रमाडे पास्मेंट्स फिपर ने इंदर द्यागनी इंदर फारीली देखनी इंदर नेसईयल आन्ने स्टार्य बिगा कर लावै बंदिने चुली वार पाणी मोंगी राखे लेना तती स्टात ना कणु के NACL ना कणु मलिकुल स्यमती फुटा करजा आपनने जुवा मढधावाई यह अच्रमेट यहां बता हो जो जो तो प्रमाने आपड़े डायलेसिस नी प्रक्रियानों पर आपड़े अभ्यास करी सक्किये छे आन्ने रिलेटेड कोई प्रस्णु आए तो कुछी सब्साइब कोई पर मुझ्जोन हो यह वार्ट्टप करी पॉज़ी वालपन करी सब्सा